नमस्कार, स्वागत है आपका सेहतमंद नुस्खे में। मैं हूं आपके साथ सुमन आर नेगी। दोस्तों, इन दिनों हम बात कर रहे हैं vitamins की। हमारी पिछली वीडियोस में हमने आपको बताया था विटामिन सी और विटामिन डी के बारे में। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और ऊपर आई कार्ड में उसका लिंक शेयर कर दिया है, आप उन लिंक्स पर क्लिक कर उन वीडियोस को देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विटामिन बी12 की। विटामिन बी12 की हमारे शरीर में कमी होना आम बात है, लेकिन समस्या तब होती है जब हमें इसकी सही जानकारी ही नहीं होती और ये कमी गंभीर रूप ले लेती है। क्या आप जानते हैं विटामिन बी12 की कमी से क्या होता है? किस उम्र के लोगों में विटामिन बी12 की कमी होने की ज्यादा संभावना होती है? अगर आपके शरीर में विटामिन बी12 कम हो जाए तो कौन सी बीमारी आपको परेशान कर सकती है? नहीं तो जानिए हमारे साथ आज के इस वीडियो में विटामिन बी12 के बारे में सब कुछ। सबसे पहले जानें लक्षण, ताकि समय रहते आप इसकी पहचान कर पाए और सही समय पर इलाज ले पाए। तनाव और चिंता का बढ़ना। जिसके शरीर में विटामिन बी12 की कमी होती है वे स्वस्थ व्यक्ति की तुलना में तनाव या चिंता से जल्दी प्रभावित हो सकते हैं। आंखों की रोशनी में कमी। अगर आपको ये महसूस होने लगे कि आपकी आंखों की रोशनी कम हो रही है तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें, क्योंकि विटामिन बी12 की कमी के कारण भी आंखों से संबंधित विकार होते हैं। थकान और अंगों में कमजोरी। शारीरिक कमजोरी और थकान विटामिन बी12 की कमी के संकेत है, इसे नजरअंदाज बिल्कुल ना करें। भूख की कमी और कब्ज। विटामिन बी12 की कमी के कारण भूख में कमी आती है और कब्ज जैसी समस्याओं का भी सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, ये तो हमने आपको बताया विटामिन बी12 की कमी के लक्षण, ताकि आप समय रहते इसकी पहचान कर पाए और जल्द से जल्द कुछ जरूरी कदम उठाए ताकि इस कमी को आप दूर कर पाए। लेकिन आखिर हमारे शरीर में विटामिन बी12 की कमी हो क्यों जाती है? जाने हमारे साथ विटामिन बी12 की कमी होने के कारण। शरीर में विटामिन बी12 की कमी के कारण। हमारे शरीर में विटामिन बी12 की कमी होने का सबसे बड़ा कारण है पर्याप्त मात्रा में भोजन ना करना। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया था कि vitamin हमारे शरीर को सबसे ज्यादा भोजन से ही प्राप्त होते हैं। ऐसे में अगर आप ऐसा भोजन नहीं कर रहे हैं जिसमें विटामिन बी12 है तो आपके शरीर में इसकी कमी हो सकती है। दूसरा कारण है विटामिन बी12 का हमारे शरीर में अवशोषण ना होना। अब आप विटामिन बी12 युक्त भोजन कर तो रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद आपके शरीर में इसकी कमी है, तो इसका मतलब है कि आपका शरीर इस विटामिन को अवशोषित यानी कि सोख नहीं पा रहा है। ऐसे में तुरंत डॉक्टर के पास जाएं। वहीं शाकाहारी आहार की तुलना में मांसाहारी आहार में विटामिन बी ट्वेल्व प्रचुर मात्रा में होता है। इसीलिए अगर शाकाहारी भोजन करने वाले लोग पर्याप्त मात्रा में विटामिन बी12 युक्त आहार का सेवन नहीं करते हैं तो इसकी कमी होने की संभावना ज्यादा रहती है। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण हमें कई परेशानियां, कई बीमारियां हो सकती हैं। कुछ बीमारियां ऐसी हैं जिसका इलाज आसानी से किया जा सकता है, लेकिन कुछ बीमारियां ऐसी भी हैं जो अगर गंभीर रूप ले ले तो ऐसे में आपको परेशानी हो सकती है और वो बीमारियां हैं एनीमिया। विटामिन बी12 से होने वाली कई गंभीर बीमारियों में से एक है एनीमिया। जरूरी बात यह है कि अगर समय पर पता लगाकर जांच नहीं कराया गया तो एनीमिया मरीज के लिए घातक सिद्ध हो सकता है। हड्डियों से संबंधित बीमारी। विटामिन बी12 की कमी से हड्डी से संबंधित बीमारी भी हो सकती है, जैसे कमर और पीठ में दर्द की शिकायत होना। डिमेंशिया। विटामिन बी12 की कमी से मस्तिष्क की कार्यक्षमता को काफी नुकसान पहुंचता है, जिससे कई तरह की मानसिक बीमारियां हो सकती है। ऐसी ही एक बीमारी है डिमेंशिया। ये एक गंभीर बीमारी है जिसमें मरीज की दिमागी हालत ठीक नहीं रहती और वो सोचने समझने लायक भी नहीं रहता। रोगी विक्षिप्त अवस्था में भी पहुंच सकता है। भूलने की बीमारी का कारण विटामिन बी12 की कमी। ये बीमारी विटामिन बी12 की कमी के कारण भी हो सकती है, लेकिन अक्सर देखा जाता है कि ऐसी मानसिक बीमारी को लोग गंभीरता से नहीं लेते, जिससे रोगी को बहुत नुकसान पहुंच सकता है। इसीलिए अगर किसी व्यक्ति में ये लक्षण बार-बार महसूस हो रहे हैं, बार-बार नजर आ रहे हैं, तो डॉक्टर से परामर्श लेना ना भूलें। महिलाओं में अस्थायी बांझपन। विटामिन बी12 की कमी से महिलाओं को अस्थायी बांझपन की परेशानी हो सकती है। हालांकि ये अन्य कारणों से भी हो सकता है, इसीलिए ऐसी स्थिति में जांच कराना जरूरी है। त्वचा में संक्रमण। विटामिन बी12 की कमी से व्यक्ति की त्वचा बीमार हो सकती है, त्वचा में संक्रमण हो सकता है, घावों को भरने में देरी हो सकती है। इसके साथ-साथ नाखून सहित कई अंगों में पीलापन भी आ सकता है। उम्मीद करते हैं अब आपको विटामिन बी12 के बारे में सही जानकारी मिल गई होगी। इसके कारण और लक्षण अब आपने जान लिए होंगे। ऐसे में अगर आपके शरीर में भी है विटामिन बी12 की कमी, तो ऐसे भोजन को अपनी डाइट में शामिल कर ले जिसमें विटामिन बी12 मौजूद हो। आज के इस वीडियो में इतना ही। खुश रहे, तंदुरुस्त रहे और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाएं ताकि ऐसे ही हेल्दी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले सिर्फ और सिर्फ एक क्लिक पर। नमस्कार।